असलारेकूम आज हम आपको बनाने सिखाएंगे पकोडे उसके लिए मैं चाहिए होगा बेसन, दो कप्स, आलू, एक छोटा स्लाइस की आवा, प्याज एक, बारिक स्लाइस कीवी, चाट मसाला हाफ टी स्पून, लाल मेर्ज पाउडर हाफ टी स्पून, कुटी वी लाल मेर्ज एक टी स्पून, पुदीना एक टेबल स्पून, गाजर आधी छोटी स्लाइस कीवी, इस तरहां से छोटी चौप कीवी, धनिया दो से तीन टेबल स्पून, हरी मेर्ज एक छोटी सी, इस तरहां से बिलकुल बारिक का टीवी, मीठा सोडा, क्वाटर टी स्पून, नमक, एक से देट टी स्पून, खुटीवी धनिया, एक टेबल स्पून, जीरा ड्राय रोस्ट कियावा, और भुनावा और पुटावा, दो टेबल से पहले हम प्यास बाउल में डाल देंगे, उसके बाद आलू, गाजर, दन्या, मेर्च, पुटीवी धन्या, चाप मसाला, मेर्चे, तुदीना, जीरा, सोडा, और ये नमसाले को अच्छी तरह से, मिक्स कब देंगे, वेजेटेबल्स में सारे मसाले मिलना है, फिर हम इसमें बेशन एड़ करके, अच्छी तरह से, मिक्स कर देंगे, इसके बाद इसमें हम एक लास पानी एड़ करके, पिल्कुल मिक्स करके, पेस्ट बनातेंगे, अब ये हमारा मसाला रेड़ी है, इसको हम 15-20 मिनट साइट पे रख देंगे, और फिर ओल में फ्राइ कर लेंगे, पैन को हम आग पे रख देंगे, ठोड़ा सा जरम कर लेंगे, ताब के पकोड़े, तक्री बनादा लेटर, अब तक्री बनादा लेटर, ऑल हमने पैन में एड़ कर दिया है, इसको गरम होने तक, तोड़ देंगे, उसके बाद हम इसमें पकोड़े एड़ करेंगे, ये ओल गरम होती का है, इसमें बबल्स बन रहे है, अब आप इस तरह से एक छोटा स्पू अब इन पकोड़ों में अपना बेस तोर गिया है, अराम से हमें उससे घुमा सकते हैं, जब ये स्लाइट भी अपना पलर चेंज करें, तो हम इने निकाल देंगे, इसके बाद उनको बीच में से काट के सिजर के साथ वापिस से फ्राइ करेंगे, ये पकोड़े हमने इस सि काट के मदब से काट दिये हैं, चोटे-चोटे पीसे में वीच में से, इस तरह से, ये जो हमने काट के रखे ते, ये हम ऑईल में डाल देंगे, और इने पाइव मिनट तग कुप करेंगे, ये बोल्डन ब्राउन हो जाए, अब ये कलर चेंज करने लगे हैं, अब हम इने काट अराम से, कावल डिशू पे निका देंगे, ताकि जो भी एक्स्ट्रा हो हो, वेग्णा हो जाए, ये हमारे पकोरे तयारे, झाल निकाँ.